इस प्रशिक्षण वीडियो का उपयोग करके आप आसानी से रुडेक्स एक्सचेंज पर पंजीकरण कर सकते हैं। इस एक्सचेंज पर प्रिज्म सिक्के खरीद सकते हैं और उन्हें अपने व्यक्तिगत वॉलेट में वापस ले सकते हैं, जिसे आपने इस वीडियो का उपयोग करके बनाया है। आप इस वीडियो को मुद्रीकरण के बिना अपने चैनल पर डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के तहत RUDEX exchange H T T P S colon slash slash M A R K T पर रजिस्टर करने के लिए लिंक पर क्लिक करें। अशिष्टता ओग आर गुरु सात सौ सतहत्तर विकेंद्रीकृत एक्सचेंज की वेबसाइट पर जाएं। आपके खाते को पंजीकृत करने के लिए एक्सचेंज passports data, phone number या ईमेल नहीं मांगता है। चूँकि यह नई पीढ़ी का एक्सचेंज अपने स्वयं के ब्लॉकचेन पर विकसित किया गया है। आपके व्यक्तिगत डेटा की 100% गुमनामी। एक्सचेंज पर आपके व्यक्तिगत धन की 100% गुमनामी। आपके लेन देन के बारे में 100% गुमनामी। केवल न्यूनतम जमा और निकासी के लिए सीमाएं हैं। अधिकतम जमा और निकासी पर कोई सीमा नहीं है। एक्सचेंज कॉइन मार्केट कैप और क्रिप्टो विसर पर सूचीबद्ध है। शब्द पर क्लिक करें। व्यापार शुरू करें। हम आपके खाते के लिए एक उपनाम के साथ आते हैं और इसे इस क्षेत्र में सम्मिलित करते हैं। यह उपनाम आपके रेफरल लिंक के अंत में होगा। एक्सचेंज ने आपको एक निजी कुंजी दी। पंजीकरण के दौरान यह कुंजी आपको केवल एक बार दिखाई जाती है। आपको दिए गए पासवर्ड को क्लिपबोर्ड पर कॉपी करने के लिए इस आइकन पर क्लिक करें। डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करें और पाठ दस्तावेज बनाएं। हम दस्तावेज का नाम देते हैं। उदाहरण के लिए रुडेक्स एक्सचेंज। एक्सचेंज पर कॉपी किए गए पासफ्रेज और उपनाम को इसमें पेस्ट करें। तीन बिंदुओं का पालन करना सुनिश्चित करें। एक, दस्तावेज में डेटा डुप्लिकेट करें। दो, एक फोटो स्क्रीन ले और प्रिंट करें। दस्तावेज सहेजें और इसे यूएसबी फ्लैश ड्राइव पर स्थानांतरित करें। यदि आप इसे खो देते हैं तो आप कभी भी एक्सचेंज से अपनी संपत्ति वापस नहीं ले पाएंगे। अब इस पासफ्रेज को किसी टेक्स्ट डॉक्यूमेंट से कॉपी करें और आपको दिए गए पासवर्ड की पुष्टि करने के लिए इसे इस फील्ड में पेस्ट करें। पासवर्ड इस एनक्रिप्टेड रूप में रुडेक्स सर्वर पर संग्रहित किया जाएगा। मैं समझता हूं कि अगर मैं अपना पासवर्ड खो देता हूं तो मैं अपने धन तक पहुंच खो दूंगा। दूसरा, मैं समझता हूं कि अगर मैं इसे खो देता हूं या इसे भूल जाता हूं तो कोई भी मेरा पासवर्ड पुनर्प्राप्त नहीं करेगा। तीसरा, मैंने अपना पासवर्ड लिख लिया है और सुरक्षित रूप से संग्रहित किया है। खाता बनाने के लिए बटन पर क्लिक करें। एक्सचेंज पर आपके पंजीकरण के लिए बधाई।
शीर्ष पैनल पर एक्सचेंज पर क्लिक करें। आपको ट्रेडिंग टर्मिनल में स्थानांतरित कर दिया जाता है। ऊपरी दाएँ कोने में आपका उपनाम है। इसके बाद अपने देश का चयन करें। तीन पट्टियों के बगल में यह मेनू है। नीचे संचार के लिए ट्रोल बॉक्स चैट है। आइए यहाँ चेकमार्क पर क्लिक करें और चैट को हटा दें। अब यूएसडीटी बटा प्रिज्म के आदान प्रदान के लिए एक जोड़ी चुनें। अगला, इन तीन स्ट्रिप्स पर क्लिक करें। जमा या निकासी चुनें। बटन पर क्लिक करें, मैं परिचित हो गया। फिर बटन पर जमा करें। रुडेक्स एक्सचेंज पर Visa, Mastercard, SEPA bank card के साथ क्रिप्टोकरेंसी खरीदना संभव है यदि आपके पास कार्ड पर विदेशी मुद्रा खाते हैं। यहाँ बॉक्स चेक करें और कार्ड से क्रिप्टोकरेंसी खरीदे पर क्लिक करें। चुनें कि आप किस क्रिप्टोकरेंसी में बिटकॉइन या एथेरियम में फिर से भरेंगे। बिटकॉइन को फिर से भरने के लिए आपको यह पता दिया जाता है। यदि आप एथेरियम में फिर से भरना चुनते हैं तो पता इस तरह होगा। फिर बिटकॉइन या एथेरियम यूएसडीटी में स्थानांतरित हो जाता है। चूँकि प्रिज्म क्रिप्टो सिक्का प्रिज्म बटा यूएसडीटी जोड़ी में कारोबार किया जाता है। एथेरियम में पुनःपूर्ति का चयन करते हुए हम नीचे जाते हैं। पुनःपूर्ति के लिए न्यूनतम राशि शून्य दशमलव शून्य एक एथेरियम है। दो एथेरियम, यह तीन हजार नौ सौ ग्यारह दशमलव पाँच सात डॉलर के बराबर है। सेपा कार्ड से पुनःपूर्ति तीन हजार पाँच सौ सैंतालीस दशमलव आठ दो यूरो है और कार्ड बैंक से पुनःपूर्ति तीन हजार छह सौ तैंतालीस दशमलव चार आठ यूरो है। और खरीदे पर क्लिक करें। हमें समझना चाहिए कि यह एक अनुमानित राशि है। लेन देन के अंत में सटीक राशि इंगित की जाएगी। किसी अन्य क्रिप्टो सिक्के में एक्सचेंज को फिर से भरने के लिए क्लिक करें गेटवे बॉक्स पर टिक करें। मैं सहमत हूँ। यूएसडीटी का चयन करें। निर्देशों को पढ़ें। कृपया अपना ट्रॉन या टीआरसी बीस जमा नीचे दिए गए पते पर भेजें। न्यूनतम राशि 10 यूएसडीटी है। यदि आप कम भेजते हैं तो सिक्के नहीं आएँगे। पता यह है। आपके पास एक अलग पता होगा। इस बटन पर क्लिक करें और पते की प्रतिलिपि बनाएँ। पता कॉपी किया जाता है। किसी भी ब्राउज़र में हम सबसे अच्छा लिखते हैं। हम इस आइकन को देखते हैं। यह प्रमाणित एक्सचेंजर्स की निगरानी है। क्लिक करें, आप देते हैं। अपने किसी भी बैंक या इलेक्ट्रॉनिक भुगतान प्रणाली का चयन करें। उदाहरण के लिए टीथर टीआरसी बीस यूएसडीटी के लिए यूएसडी एक्सचेंज पेपैल या टीथर टीआरसी बीस यूएसडीटी के लिए एडवांस्ड कैश यूएसडी एक्सचेंज। हर कोई भी एक्सचेंज पॉइंट चुन सकता है जिसके माध्यम से आपके देश में एक्सचेंज करना सबसे सुविधाजनक है। मुख्य बात, यहाँ हम एक एक्सचेंजर चुनते हैं जिसकी नकारात्मक समीक्षा नहीं होती है, और हम एक्सचेंज के लिए रिजर्व पर ध्यान देते हैं। शीर्ष पर सबसे अधिक लाभदायक दर है। चयनित एक्सचेंजर पर क्लिक करें। लेन देन करने से पहले चयनित एक्सचेंजर के ऑपरेटर के साथ चैट करें। उसके साथ एक्सचेंज के सभी विवरणों की जांच करें। यहाँ आप रुडेक्स एक्सचेंज से कॉपी किए गए टीआरसी बीस वॉलेट पते को पेस्ट करते हैं। मैं दोहराता हूँ, आपके पास एक बिल्कुल अलग पता होगा। आप एक और एक्सचेंजर चुन सकते हैं। सभी एक्सचेंजर्स का इंटरफेस अलग है, लेकिन सार समान है। अस्सी हजार रूबल का आदान प्रदान करने के लिए राशि दर्ज करें। अपना कार्ड नंबर दर्ज करें। एक हजार पाँच दशमलव सात दो टी आर सी बीस प्राप्त करें। एक्सचेंज से कॉपी किया गया पता दर्ज करें। असली ईमेल का पता दर्ज करें, क्योंकि मेल पर एक पत्र भेजा जाएगा जिससे आपको एक्सचेंज लेन देन की पुष्टि करनी होगी। बक्से की जांच करें बटन पर क्लिक करें। एक्सचेंज। हम एक्सचेंज पर यूएसडीटी की पुनःपूर्ति की प्रतीक्षा कर रहे हैं। हम रुडेक्स एक्सचेंज पर ट्रेडिंग टर्मिनल पर जाते हैं। प्रिज्म बटा यूएसडीटी ट्रेडिंग जोड़ी का चयन। आज एक्सचेंज इस कीमत पर सिक्के बेचना चाहता है। प्रस्तावित मूल्य पर क्लिक करें और इसे खरीद के लिए ग्लास में प्रदर्शित किया गया था। पाँच हजार डॉलर के लिए खरीदे। चलो प्रिज्म सिक्कों दो शून्य छह सात आठ एक शून्य प्राप्त करते हैं। कमीशन दो हजार सड़सठ दशमलव आठ एक प्रिज्म सिक्के खरीदे पर क्लिक करें और इस तरह आपने सिक्के खरीदे। अब उन्हें आपके व्यक्तिगत प्रिज्म वॉलेट में वापस ले लिया जाना चाहिए। इसके दो बहुत अच्छे कारण हैं। पहला, किसी भी एक्सचेंज पर खरीदे गए कोई भी क्रिप्टो सिक्के व्यक्तिगत रूप से आपके नहीं होते हैं जब तक कि वे एक्सचेंजों पर हों। आपके सिक्कों के मालिक एक्सचेंजों के मालिक हैं, यानी आपने अपने सिक्के स्टॉक ब्रोकरों को ट्रस्ट में दिए। एक्सचेंज पर आपके खाते से एक पासफ्रेज होता है, लेकिन जिस वॉलेट पर आपके ये सिक्के पड़े होते हैं उससे कोई पासफ्रेज नहीं होता है। इसका मतलब है कि अगर एक्सचेंज घोटाला करता है या आपको अपने खाते में लॉग इन करने से रोकता है तो आप कभी भी अपने सिक्कों को वापस नहीं ले पाएंगे। दूसरा कारण, एक्सचेंज से सिक्कों को अपने निजी बटुए में वापस लेने के बाद परमिनिंग नए प्रिज्म सिक्कों की पीढ़ी अपने आप शुरू हो जाती है, यानी आपको सिक्कों में लाभ मिलता है, स्टॉक ब्रोकर्स में नहीं। सिक्कों की संख्या बढ़ाने के लिए एक्सचेंजों पर एक सेवा है। इस सेवा को स्टेकिंग कहा जाता है। यह खतरनाक है क्योंकि यह अजनबियों द्वारा आपकी क्रिप्टो संपत्ति का ट्रस्ट प्रबंधन है। प्रिज्म की आपके व्यक्तिगत बटुए पर भी यही सेवा होती है। इसे होल्ड अवधि कहा जाता है। ब्लॉकचेन में वॉलेट द्वारा पहला ब्लॉक पकड़े जाने के बाद होल्ड स्वचालित रूप से सक्रिय हो जाता है। होल्डिंग के लिए सबसे अनुकूल बैलेंस एक शून्य नौ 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 नौ। जमा निकासी पर क्लिक करें। फिर से टिको, मैं सहमत हो गया।
उसके बाद आपके पास पृष्ठ की निरंतरता है। यहाँ चुनें क्रिप्टो सिक्का प्रिज्म, क्लिक करें। निष्कर्ष, वापसी के निर्देश। प्रिज्म आउटपुट खोलने के लिए नीचे दिए गए बटन पर क्लिक करें। क्लिक करें, वापस लें। भरने के लिए एक फॉर्म आता है। इस प्रपत्र में दर्ज करें। आज 400 प्रिज्म सिक्कों को वापस लेने के लिए गेटवे शुल्क। यहाँ हम सिक्कों की संख्या डालते हैं। आज 1000 प्रिज्म सिक्कों को वापस लेने के लिए न्यूनतम शेष राशि। यहाँ हम उस वॉलेट का पता डालते हैं जिसमें आप सिक्के निकालेंगे। पता इस तरह दिखता है। यदि वॉलेट में कम से कम एक लेन देन होता है जिसमें आप सिक्के निकालते हैं तो सार्वजनिक कुंजी स्वचालित रूप से लिखी जाती है। अगर वॉलेट अभी बनाया गया है और उसमें अभी तक एक भी ट्रांजैक्शन नहीं हुआ है तो आपको पब्लिक की चाबी खुद डालनी होगी। याद करना, कोई भी एक्सचेंज आपके व्यक्तिगत प्रिज्म वॉलेट के लिए आपकी निजी कुंजी नहीं माँगता है। व्यक्तिगत बटुए में वापस लेते समय मेमो वाक्यांश नहीं लिखा जाता है। यदि आप अन्य एक्सचेंजों को सिक्के वापस लेते हैं जहां एक्सचेंज आपको एक मेमो वाक्यांश देता है तो इसे इस क्षेत्र में डाला जाता है। सभी पूर्ण डेटा की जांच करें और भेजे पर क्लिक करें। सभी एक्सचेंजों पर जमा और निकासी की सीमा बार-बार बदलती रहती है, इसलिए इस पर बहुत सावधानी से नजर रखें। हम GitHab पर जाते हैं। चलो नीचे चलते हैं। लिंक पर क्लिक करें। ब्लॉकचेन एक्सप्लोरर पर जाएं। यह एक्सप्लोरर सभी उपयोगकर्ताओं के सभी व्यक्तिगत वॉलेट द्वारा उत्पन्न ब्लॉकों के लेन देन को प्रदर्शित करता है। कोई भी बटुआ चुनें। उदाहरण के लिए, यह ऑनलाइन वॉलेट दर्ज करते समय इसके पते की प्रतिलिपि बनाएं और इसे चिपकाएं। मान लें कि यह आप थे जिन्होंने इस बटुए को फिर से भर दिया था और आपके व्यक्तिगत संतुलन पर एक शून्य पाँच छह पाँच चार सिक्के हैं और यह आपके व्यक्तिगत बटुए में है। सतहत्तर हजार चार सौ तेईस सिक्के पहले ही खनन किए जा चुके हैं। आइए देखें कि इस बटुए को सतहत्तर हजार चार सौ तेईस सिक्कों को खनन करने में कितना समय लगा। ऐसा करने के लिए इस बटन वॉलेट विवरण पर क्लिक करें। हम देखते हैं कि बटुआ 427 दिनों के लिए रोक दिया गया है। यह इस समय के दौरान था। पैरामिनिंग के लिए धन्यवाद कि बटुए द्वारा सतहत्तर हजार चार सौ तेईस सिक्कों का खनन किया गया था। केवल अंतिम दिन में 745 सिक्के उत्पन्न किए गए थे। स्ट्रक्चरल बैलेंस के साथ इस वॉलेट के नीचे तेरह लाख तीन सौ सात हजार चार सौ अट्ठाईस सिक्के हैं। दो दिन बीत गए। वॉलेट चार सौ उनतीस दिनों के लिए रखा गया है। आज बटुए ने प्रतिदिन 760 सिक्कों का खनन किया है और आज उनासी हजार चौदह सिक्के पहले ही खनन किए जा चुके हैं।
आप देख सकते हैं कि पैरामिनिंग पर संख्या कितनी तेजी से बढ़ती है। आप इन सभी सिक्कों के एकमात्र मालिक हैं। केवल आप ही इन सिक्कों को अपने बटुए से निकाल पाएंगे, क्योंकि इस बटुए से केवल आपके पास पास वाक्यांश है। कोई भी आपको उन सिक्कों को निकालने से रोक नहीं पाएगा जिन्हें आप कहीं भी कभी भी निकाल सकते हैं। कोई भी प्रतिबंध आपको किसी भी देश में ऐसा करने से नहीं रोक पाएगा। अगर हम इस चार्ट को देखें तो हम देखते हैं कि वॉलेट से जितनी देर तक आउटगोइंग लेन देन नहीं होते हैं, उतनी ही तेजी से पैरामिनिंग तेज हो जाती है और इसके लिए आपको अपने सिक्कों को ट्रस्ट प्रबंधन में एक्सचेंज पूल में दाव पर लगाने की आवश्यकता नहीं है। आप अपने व्यक्तिगत वॉलेट में सिक्का खनन की गति में तेजी ला सकते हैं। इसके लिए आपको अपने कंप्यूटर पर PrizmCore नोड डाउनलोड करना होगा। PrizmCore कैसे डाउनलोड करें? नोड में इतिहास के डाउनलोड को कैसे गति दें? मैं जावा आठ यू दो सौ इक्कीस कैसे स्थापित करूं? मैं जावा अपडेट को कैसे अक्षम करूं? एमओडी कैसे डाउनलोड करें ताकि नोड आपके सभी फॉर्जिंग वॉलेट की सभी कार्यक्षमता प्रदर्शित करे? मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। चैनल की सदस्यता लें ताकि आप प्रिज्म ब्लॉकचेन के बारे में महत्वपूर्ण समाचारों को याद न करें।